दोस्तों, आज मैं आप सभी के साथ nariyal से बनने वाली एक ऐसी आइसक्रीम की recipe शेयर करने वाली हूँ जो कभी भी फेल नहीं होगी, यानी कि आप जितनी भी बार बनाओगे हर बार बिल्कुल परफेक्ट बन के निकलेगी। इसे बनाने के लिए आपको किसी भी तरीके के आइसक्रीम मोल्ड की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसे हम बनाएंगे coconut शेल में या फिर घर वाले ही बर्तनों में। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं एकदम मलाईदार ये coconut icecream की recipe जो कि घर वाली ही चीज़ों के साथ हम बनाने वाले हैं और इसमें कभी भी आइस क्रिस्टल्स नहीं जमेंगे, ये मेरी गारंटी है, चाहे तो आप बना के देख लीजिएगा। आप इस recipe को ट्राई कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि इस तरीके की आसान सी घर वाली recipes सभी के पास पहुंच पाएँ। तो सबसे पहले आपको एक nariyal लेना है, कैसा भी बड़ा छोटा nariyal, इसे कुकर में डालें और एक ग्लास के जितना इसमें पानी डालें। जिस ग्लास से हम पानी पीते हैं वो पूरा भर के एक ग्लास के जितना आपको पानी डालना है और कुकर का ढक्कन लगा देना है। और इसमें अब हम लगाएंगे तीन सीटियाँ तेज़ आंच पे। तो इसे हमने चढ़ा दिया है गैस पे और तीन सीटियाँ आने का वेट करेंगे। जब अप टू थ्री विसल्स आ जाए तो इसे हम उतार के इसका जो प्रेशर है वो निकलने देंगे, उसके बाद हम खोलेंगे। इससे क्या होगा, जो शेल है वो nariyal को अच्छे से छोड़ देगा, मतलब ढीला कर देगा और आप बड़े आराम से उसका coconut का जो गिरी होता है, अंदर वाला पार्ट होता है, उसे आराम से निकाल पाएंगे। तो यहाँ पे मैंने nariyal निकाल लिया। इसे हल्के हाथ से किसी भारी बर्तन से चारों तरफ घुमा के जब आप मारोगे तो बड़े आराम से ये टूट जाएगा, आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। इसका पानी एक अलग कटोरी में इकट्ठा कर लें, इसे भी हम यूज़ करेंगे। और ये देखिए कितने आसानी से खुल चुका है। अब हम इसके अंदर की गिरी निकाल लेंगे। ये एक बहुत ही healthy ice cream का ऑप्शन है दोस्तों। जो बाज़ार वाली आइसक्रीम होती है बहुत सारे प्रिजर्वेटिव्स, कलर्स होते हैं। घर पे जब आप इस तरीके से nariyal के साथ आइसक्रीम बनाओगे बच्चों को तो बहुत ही पसंद आएगी और इस तरीके से coconut शेल में जब आप उनको जमा के दिखाओगे तो उन्हें भी बहुत इंटरेस्टिंग लगेगा। आपको बिल्कुल इसी तरीके से सारी गिरी सावधानी से निकाल लेनी है। ये बड़े आराम से बाहर निकल आएगा क्योंकि इसमें हमने सीटियाँ लगवा दी हैं। ये देखिए कितने आराम से निकल गया। इस शेल को फेंकना नहीं है, धो के आप अलग रख लीजिए। अभी हम यूज़ करेंगे आइसक्रीम जमाने के लिए। तो जितना भी गरी आपने निकाला है, मैंने पूरा का पूरा एक nariyal यूज़ किया है इस recipe के लिए। इसका जो ऊपर वाला भूरा वाला छिलका है इसे हम हटा देंगे क्योंकि हमें एकदम सफ़ेद आइसक्रीम चाहिए, एकदम वाइट बने, इस वजह से आपको छिलका निकाल के अलग रख लेना है। इसे आप जैसे coconut चटनी वगैरह होता है, nariyal की चटनी, उसमें बना के यूज़ कर सकते हैं, इसे वेस्ट ना करें। इसमें भरपूर फ्लेवर है coconut का। तो मैंने सफ़ेद हिस्सा अलग कर लिया है, भूरा हिस्सा हम अलग रख लेंगे, इसे किसी और recipe में यूज़ कर लेंगे। इसके लड्डू वड्डू भी बन सकते हैं। मैंने बहुत सारी ऐसी recipes शेयर की हैं जिनमें आप ये यूज़ कर सकते हैं। तो सफ़ेद वाला फ़िलहाल हमें हिस्सा चाहिए। इसे हम छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे।
एकदम बड़ा ना रखें ताकि ये अच्छे से पिस जाए। तो ऐसे ही रफली हम चॉप कर लेंगे छोटे छोटे टुकड़ों में। ये देखिए सारे के सारे nariyal देखने में कितने वाइट लग रहे हैं। इसे मैंने अच्छे से एक बार धो भी लिया है दोस्तों, बताना मैं भूल गई थी। जो भी थोड़ा बहुत भूरा हिस्सा लगा हो उसे हम निकाल देंगे, धो लेंगे एक बार अच्छे से। अब जो nariyal का पानी था इसे हम छान के डाल देंगे इस मिक्सचर में। देखिए nariyal का जो ऊपर वाला मतलब जो उसकी जटाएँ होती हैं उसका थोड़ा बहुत हिस्सा आया था पानी में, तो वो छन जाए, इसी वजह से हमने पानी छान के डाला। अब इसे एक बार हम मिक्सी में चला लेंगे और इसे हम रख देंगे साइड में। अभी आपको खाली नहीं करना है, मिक्सी में एज it is रहने दीजिए। अब आपको ले लेना है एक पैन में दो कप के जितना दूध। तो यहाँ पे दूध मैंने फुल फैट मिल्क इस्तेमाल किया है ताकि जो हमारी आइसक्रीम है और ज़्यादा क्रीमी टेक्सचर वाली बने। फुल फैट मिल्क यानी कि जिसमें पूरी मलाई हो, टोन मिल्क अगर आप यूज़ करोगे तो भी बन जाएगी, लेकिन फुल फैट मिल्क के साथ इसमें और ज़्यादा अच्छा क्रीमीनेस आता है। तो इसे उबाल आने तक एक बार हम पका लेंगे दूध को हाई फ्लेम पे। फिर जब एक बार उबाल आ जाए तो उसके बाद आप इसमें डाल दीजिए स्वादानुसार चीनी। मैंने आधी कटोरी के जितना यानी कि आधा कप के जितना इसमें चीनी का इस्तेमाल किया है। अगर आप और ज़्यादा हेल्दी बनाना चाहते हैं तो जब ये मिक्सचर पूरा का पूरा लास्ट में तैयार होगा, अभी आप देखोगे दूध से मैं जो मिक्सचर बना रही हूँ सबसे लास्ट में, अभी इस पॉइंट पे आप चीनी स्किप करके सबसे लास्ट में स्टीविया ऐड कर सकते हैं। दो से तीन गोलियाँ जो स्टीविया की आती हैं ना, उतनी काफ़ी होगी इतने पूरे मिक्सचर के लिए। स्टीविया को कभी भी कुक नहीं किया जाता है तो इस वजह से सबसे लास्ट में डाले बनने के बाद। अब इसमें मैंने फ्लेवर के डाल के लिए डाल दिया है एक इलायची कूट के। इलायची मैं बहुत ज़्यादा नहीं इस्तेमाल कर रही हूँ, हरी इलायची का इस्तेमाल किया गया है। छिलका हटा के जो बीज होते हैं उसे हल्का सा क्रश करके डालें। बहुत ज़्यादा मैंने नहीं डाला है क्योंकि एकदम सफ़ेद आइसक्रीम मुझे चाहिए, बस फ्लेवरिंग के लिए मैंने एक हरी इलायची का इस्तेमाल किया है। एक कटोरी में मैंने ऑलरेडी दो चम्मच के जितना पानी लिया था, जिसमें एक चम्मच यानी कि वन टेबल स्पून के जितना आपको कॉर्न स्टार्च लेके घोल लेना है पहले अच्छे से, फिर उसके बाद इसे हम डाल देंगे इस मिक्सचर में। इससे बहुत अच्छा एक जो क्रीमीनेस होता है वो आ जाएगा। अगर आपके पास कॉर्न स्टार्च नहीं है तो ये वाला स्टेप आप स्किप कर सकते हैं, तो भी आपका जो आइसक्रीम है बहुत अच्छा बनेगा। बस दूध को थोड़ा सा और पका लीजिएगा, जैसे कि मैं अगर पाँच सात मिनट पका रही हूँ तो आप दस मिनट के लिए पका लीजिएगा। मतलब दूध थोड़ा सा गाढ़ा होना चाहिए, एकदम लास्ट में रबड़ी वाली कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, मेरे कहने का मतलब है। तो कॉर्न स्टार्च ऐड करने पे बहुत जल्दी ये गाढ़ा होना शुरू होगा। एक चम्मच से ज़्यादा दोस्तों नहीं ऐड करना है, एक ही चम्मच ऐड करना है। अब आप देखोगे कि धीरे धीरे ये जो मिक्सचर है ये गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। आपको लगातार चलाते रहना है। मैं बताऊंगी किस पॉइंट पे आपको बंद करना है। बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करना है और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं रखना है। चेक करने का तरीका भी मैं आपको बता रही हूँ। ये देखिए, ये जब धीरे धीरे इस तरीके से गिरेगा, मतलब आप इस पे जो ये मिक्सचर है, जो स्पैचुला है उस पर थोड़ा सा कोट करना चाहिए। मतलब आप उंगली से एक लाइन ऐसे ड्रॉ करो, वो लाइन रुकी रहनी चाहिए। मैं आपको अभी करके दिखा दे रही हूँ। तो मुझे मिक्सचर अभी गाढ़ा लग रहा है, मैं ऐसे उंगली से निशान बनाऊँगी, एक लाइन बनाऊँगी, अगर वो टिकी रहेगी तो मैं बंद कर दूँगी गैस की फ्लेम। ये देखिए लाइन बनी हुई है, तो मतलब ये अच्छे से कोट कर रहा है। ठंडा होने के बाद ये और ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। इसे फटाफट हम एक दूसरे बर्तन में खाली कर लेंगे ताकि ये ठंडा हो जाए। अभी जैसे आपको गाढ़ा गाढ़ा दिख रहा है, ठंडा होने के बाद ये कुछ ऐसा दिखेगा। तो मैंने इसे ठंडा होने दिया था। ये देखिए बिल्कुल रबड़ी वाली कंसिस्टेंसी लग रही है। जिन जिन दोस्तों को चीनी नहीं यूज़ करनी है, बहुत ज़्यादा और भी ज़्यादा हेल्दी बनाना है, वो इसी पॉइंट पे स्टीविया ऐड करें। मैंने चीनी ऐड की है तो मैंने इस इस वजह से और कोई चीज़ नहीं ऐड की। अब इसको डाल देंगे हमारे coconut वाले मिक्सचर में, जिसे हमने ऑलरेडी ग्राइंड करके रखा था, और एक बार फिर से चला देंगे। ये देखिए कंसिस्टेंसी बहुत ज़्यादा गाढ़ी लग रही है। मैंने आधी कटोरी के जितना दूध साइड में रखा है उसे हम अभी इस, इस पॉइंट पे ऐड कर देंगे और एक बार वापस से मिक्सी को चला देंगे, तो बिल्कुल हमें परफेक्ट कंसिस्टेंसी मिल जाएगी। तो टोटल जितना दूध यूज़ हुआ है इस recipe में वो हुआ है करीबन दो कप के जितना हमने पहले इस्तेमाल कर लिया और आधा कप के जितना अभी इस्तेमाल किया, तो ढाई कप के जितना हमने दूध का इस्तेमाल किया है। इसे हम खाली कर लेंगे एक दूसरे बर्तन में। और ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी कितनी फ्रॉथी, कितनी क्रीमी लग रही है। बहुत ज़्यादा healthy ice cream की recipe है और कोई भी बना सकता है, बहुत ही आसान सी recipe है। मैंने आपको हर चीज़ का सब्सटीट्यूट बता दिया है कि जैसे अगर आपको चीनी नहीं खानी है तो क्या करना है, या फिर अगर अगर आपके पास मोल्ड नहीं है तो क्या करना है। ऐसे coconut शेल में भी जमा सकते हैं। अगर coconut शेल में जमाना है तो नीचे एक कटोरी, ग्लास या फिर कप रखिए जिस पे coconut शेल आराम से टिक जाए। फिर उसके बाद इसमें ये मिक्सचर डालिए। अगर आप ऐसे ही रखोगे बिना किसी सपोर्ट के तो फिर ये ऐसे इधर उधर गिरेगा तो आपको रखने में दिक्कत हो सकती है। तो इसी वजह से नीचे एक बेस रख दीजिए। मैंने यहाँ पे एक छोटी कटोरी का इस्तेमाल किया है और इस coconut शेल को आप भर दीजिए इस मिक्सचर से। पूरा ऊपर तक नहीं भरना है, थोड़ी सी स्पेस खाली रखनी है, क्योंकि जैसा कि आपको पता होगा लिक्विड बर्फ़ जमने के बाद थोड़ा सा फूलता है, तो इस वजह से थोड़ा सा स्पेस हम ऊपर खाली रखेंगे। आप देखिए एकदम एकदम ऊपर तक मैंने नहीं भरा है, थोड़ा सा खाली रखा है। अगर आप coconut शेल में नहीं जमाना चाहते हैं, मिक्सचर ज़्यादा है और किस चीज़ में जमा है, इस तरीके से कटोरी होती है हमारे पास या फिर ग्लास होता है या फिर इस तरीके से प्लास्टिक के कंटेनर्स होते हैं। ये टिफ़िन बॉक्स है, ये प्लास्टिक का कंटेनर जो मैं अभी आपको दिखा रही हूँ, इस तरीके के चीज़ों में आप जमा सकते हो। मैं नॉर्मली आज छोटे ग्लास में ऐसे जमा रही हूँ क्योंकि निकालने में आसानी होती है। तो मैंने बाकी का मिक्सचर पूरा का पूरा ये ग्लास के अंदर फिल कर दिया। आप इस मिक्सचर का टेक्सचर देख सकते हो, हमने कोई क्रीम कुछ भी ऐसा फैंसी आइटम इस्तेमाल नहीं किया, उसके बाद भी ये जो मिक्सचर है इतना ज़्यादा लाइट एंड फ्रॉथी है एकदम क्रीम की तरीके से। इसी वजह से हमारी जो आइसक्रीम है बहुत ज़्यादा परफेक्ट बनती है। इसी इसीलिए मैंने इस recipe का नाम no fail coconut ice cream recipe रखा। तो आप सभी ये ट्राई कीजिए, मेरी गारंटी है कि आपकी ये जो recipe है जितनी भी बार बनाओगे उतनी बार बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। कोई भी आइस क्रिस्टल्स बीच में नहीं जमेंगे, एकदम आराम से स्मूथली ये कट होगा। अभी लास्ट में जब आइसक्रीम जम जाएगी मैं कट करके भी दिखाऊंगी, सिर्फ बोलने वाली बात नहीं बता रही आपको वीडियो में।
बस सारी चीज़ों को एल्युमिनियम फॉयल से ऊपर कवर करेंगे ताकि आइस क्रिस्टल्स नहीं जमे और छः घंटे के लिए हम डीप फ्रीज कर देंगे या फिर तब तक जब तक कि ये अच्छे से जम नहीं जाए। ये देखिए coconut शेल वाले बिल्कुल परफेक्टली जम चुके हैं सारे के सारे। मैं एक ग्लास वाला आपको करीब से दिखा रही हूँ। ऊपर देखिए कितना ज़्यादा मतलब देख के ही आपको लाइट टेक्सचर लग रहा होगा कि कितनी ज़्यादा हमारी ये लाइट आइसक्रीम बनी है, एकदम क्रीमी। मैं अभी आपको निकाल के भी दिखा दे रही हूँ। ये जो coconut शेल हैं इन्हें आप बच्चों को बहुत ही आराम से इंटरेस्टिंग वे में दिखा सकते हो। उन्हें भी बहुत अच्छा लगेगा कि coconut शेल के अंदर आपने आइसक्रीम जमाई, वो भी बड़े शौक से खाएंगे तो हेल्दी की healthy ice cream हो जाएगी और बच्चों के लिए खेल भी हो जाएगा। तो इस तरीके से बच्चों क्या बड़ों को भी, किसी गेस्ट को भी आप सर्व करोगे, बहुत ही रस्टिक फीलिंग आती है। अब आप इस तरीके से ग्लास को एक नॉर्मल मतलब नल वाले पानी में किसी बर्तन में भर लीजिए, उसके अंदर डालिए, फिर उसके बाद चाकू को इस तरीके से अंदर डालिए और आप देखोगे कि बड़े आराम से आइसक्रीम ग्लास से बाहर आ जाएगी। मैंने coconut पॉप्सिकल की recipe ऑलरेडी शेयर करके रखी है, वो भी coconut icecream की ही recipe है। जैसे बच्चे कैंडी खाते हैं ना, coconut कैंडी या फिर मैंगो कैंडी हो गई आइसक्रीम के फॉर्म में, वो recipe है। तो वो बहुत आसान recipe है। जैसे इसमें मैंने दूध को पका के आपको दिखाया, उसमें नो कुकिंग प्रोसेस है, उसमें कुछ भी पकाना नहीं है। अगर आप चाहें तो आप वो recipe भी देख सकते हैं। इसी तरीके से मैंने मैंगो आइसक्रीम भी शेयर करके रखी है। बहुत सारे अच्छे अच्छे आइसक्रीम्स की recipe हैं, आप ये recipe देखने के बाद वो recipe भी जाके ज़रूर देखें। आप देख सकते हैं कितनी ईजिली कट गई हमारी ये आइसक्रीम, बिल्कुल भी कोई आइस क्रिस्टल्स नहीं थे, एकदम क्रीमी बनी है और देखने में कितनी मलाईदार लग रही है। आप इसके साइड्स देख सकते हैं, बहुत ही टेम्पटिंग लग रही है और खाने में बेहद स्वाद थी और हेल्दी तो थी ही, जैसे कि आप पूरा का पूरा कुकिंग प्रोसेस अभी तक देख चुके हो। वीडियो पसंद आए हो तो दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करें। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो इसी तरीके की और भी recipes के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आप मुझसे कोई और भी recipe सीखना चाहते हैं कमेंट करके बताना ना भूलें, मैं डेफिनेटली आप सभी के लिए वो recipes भी लेके आऊँगी। और साथ ही में आप किस जगह से मेरा वीडियो देख रहे हैं आप मुझे ज़रूर कमेंट करके बताएं, मुझे बड़ी खुशी होगी। और अगर आपको कोई दिक्कत होती है इस पूरी recipe के दौरान, बनाने के दौरान, आप आके यहाँ ज़रूर पूछ सकते हैं, मैं आप सभी को पूरी तरीके से हेल्प करने की कोशिश करूँगी। मैं मिलती हूँ इसी तरीके की एक और नई आसान सी recipe के साथ नए दिन। तब तक के लिए take care, bye bye and enjoy this recipe.